महिला सशक्तिकरन को भीहत आसान शब्दों में परिभाशित किया जा सकता है कि इसमें महिलाई शक्तिशाली बनती हैं जिसे वह अपने जीवन से जुड़े सभी फैसली स्फेम ले सकती हैं और परिवार और समाज में अच्छे से रह सकती हैं समाज में उनके वास्तविक अधिकार को प्राप्ट करने के लिए उन्हें सक्षम बनाना ही महला सशक्तिकरण है आज की नारी पुरी दुनिया में सफलता प्राप्त कर रही है चाहे वो डॉक्टरी शेतर हो या फिर इंजिनेरिंग आज कहीं पर भी नारी समाज किसी काम में पीछे नहीं, वह अपनी महनत और लगन से पुर्षो को भी पीछे छोड़ रही है आधर शेत्र में महिलाएं आगे बढ़ रही है एवं सफलता प्राप्त कर रही है महिलाओं के बढ़ते कदम और सफलता को आज हमभली भाती देख रही है आज का दिन उन्हें सम्मानित करने का है महिला ही एक नुस्त ट ग्रियेशन समझुने तर महिला ही एक क्रियेटर आःए ती लहनपना पसुन मुलानना सामबाडते घर सामबाडते पूर्ण कुटूंब शामबाडते एव्डस नवे तर आता सगरेकले शिक्षन गिवन सगरेक शेत्रयान मदे सुद्धा महिला पुढे गेलली आहे तर त्यामुडे महिलानी कदीच आपलाला कुठेज कमी लेखु नहे आणि त्यास प्रमाने आपले विश्वाचा अर्ध अधिक भार तीचा खान्यान वर आहे मतला तर आमोले आपला महित्व श्वाचा उलखायाला पाईजे त्याश प्रमाने सवताला योग्यारित्या संमान सब्सवाच अभिमान सवताасибо डिग्निटी जपने सथी सुद्ध है मैलानी सवता पुढ बैतना कराईजे असजर मैलानी के लातर नीचीतस मैला इसी श्रूंखला में ग्राम पंचायत निलडोहो में वहाँ पर चतूरते श्रेनी करमचारियों नी अपने वरिष्ट महिला अधिकारी के साथ मिलकर इस महिला दिवस को काफी खुबसूरत धंग से मनाया इन विस नियूस के लिए केमरा परसन अजीत कुवर के साथ रुपा पंडित के रिपोर्ट